प्रिय छात्रों नमस्कार। अब हम कर रहे हैं प्रश्नावली 4.1 के प्रश्न क्रमांक दूसरे को। इस पर है निम्न स्थितियों को द्विघात समीकरण के रूप में निरूपित कीजिए, यानी कि नीचे जो स्थितियां दी गई हैं उनको हमें द्विघात समीकरण के रूप में निरूपित करना है। तो आइए हम देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक दूसरे का पहला सवाल है, एक आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल 528 मीटर स्क्वायर है। क्षेत्र की लंबाई चौड़ाई के दुगने से एक अधिक है। हमें भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है। तो ध्यान दीजिए, यहाँ पर हमें क्षेत्रफल दिया है और लंबाई तथा चौड़ाई पूछी गई है। तो आइए प्रश्न को एक बार अच्छे से देख लेते हैं। और मेरी बात आप एक ध्यान रखें हमेशा कि जो चीज़ हमें ज्ञात करनी होती है हम उसी को गणित में मान लेते हैं। यहाँ पर हमें लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है तो यहाँ पे हम लंबाई और चौड़ाई मान लेंगे, लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन निर्मित है कि यहाँ पर ध्यान से देखने पर हमें ज्ञात होता है कि यहाँ लिखा है क्षेत्र की लंबाई चौड़ाई के दुगने से एक अधिक है। तो कौन अधिक है? लंबाई। किससे? चौड़ाई के दो गुने से एक अधिक है। यानी कि यहाँ पर यदि हमें चौड़ाई पता चल जाए तो हम लंबाई निकाल सकते हैं। अब आप पूछेंगे कैसे निकाल सकते हैं, तो यहाँ पर देखो स्पष्ट दिया है कि जो लंबाई है चौड़ाई के दोगुने से एक अधिक है, यानी कि यदि हमें चौड़ाई पता चल जाए तो उसको हम पहले दुगना करेंगे और उसमें एक जोड़ देंगे तो वो लंबाई बन जाएगी। तो आइए यहाँ पर हम मान लेंगे कि माना, लिखते चलेंगे, माना भूखंड की चौड़ाई बराबर x मीटर है, बराबर x मीटर है। यदि चौड़ाई हमें पता चल गई तब लंबाई क्या होगी? तब लंबाई हो जाएगी, तब भूखंड की लंबाई बराबर हो जाएगी टू एक्स प्लस वन। क्यों किया हमने ऐसा? क्योंकि प्रश्न में दिया है कि जो चौड़ाई लंबाई है वो चौड़ाई के दो गुने से एक अधिक है। यहाँ पर हमें लंबाई भी पता चल गई और चौड़ाई भी पता चल गई। अब चूंकि प्रश्न में हमें क्षेत्रफल दिया है 528, तो आप सब जानते हैं कि क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणित चौड़ाई, यानी कि हम लंबाई का गुणा चौड़ाई के साथ कर देंगे तो इस भूखंड का क्षेत्रफल हमें ज्ञात हो जाएगा। लेकिन चूंकि क्षेत्रफल हमें पहले से दिया है तो हम इसको इस प्रकार से लिखेंगे, चूंकि क्षेत्रफल बराबर क्षेत्रफल बराबर कितना दिया है, 528 मीटर स्क्वायर। अब चूंकि क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है तो ये हो जाएगा, इसलिए लंबाई गुणित चौड़ाई। ये कैसे निकला होगा, जब हम लंबाई का गुणा चौड़ाई में किए होंगे तब क्षेत्रफल निकला होगा। तो इनको हम इस प्रकार लिख सकते हैं, x गुणित two x plus one is equal to पाँच सौ अट्ठाईस। यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या दोबारा वीडियो को अच्छे से देख सकते हैं। तो आइए थोड़ा सा और आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा, यहाँ पर हम इस x का गुणा इस पद में भी करेंगे, फिर इसके पश्चात इसमें भी करेंगे। जब x का गुणा हम दो एक्स में करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। ऐसे ही x का गुणा जब प्लस एक में होगा तो ये हो जाएगा प्लस एक्स बराबर में हो जाएगा पाँच सौ अट्ठाईस। अब चूंकि इसको हमें द्विघात बनाना है तो यहाँ पर इसको हम two x square plus x इसको बराबर के साइड ले आएंगे तो ये प्लस का है माइनस का हो जाएगा, बराबर में आ जाएगा जीरो। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए कि चर में अधिकतम घात दो है, इसलिए यह द्विघात समीकरण के रूप में परिवर्तित हो गया है। इस सवाल को हम यहीं तक करेंगे, यही हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर हम उत्तर लिख देंगे, यह है, अतः यह द्विघात समीकरण है, द्विघात समीकरण है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये हो जाएगा हमारा स्क्रीनशॉट। इसी प्रकार के अन्य वीडियोज़ के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.